हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2021-22 के लिए, इसके साथ ही साथ करंट टाइम में जो आपका एग्जाम चल रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से data interpretation के प्रैक्टिस सेट नंबर 3 को यहाँ पर कवर करेंगे। तो इस वीडियो के अंतर्गत बेसिकली हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि आपका 30 सितंबर, अ, 2020 और शिफ्ट वन, शिफ्ट सॉरी शिफ्ट 2 में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। अब देखिए यहाँ से एक मुझे बात आ गई, एक कमेंट मुझे आया था और उसमें, अ, एक विद्यार्थी या दोस्त हमारे कह लीजिए कि उन्होंने कहा कि सर अब ऐसा इजी क्वेश्चन नहीं आता है पेपर में। तो मैं उनको जानकारी के लिए बता दूं कि ये सारे क्वेश्चन जो मैंने आपको दो वीडियो अभी प्रोवाइड किए तो वो क्वेश्चन 2020 में ही जो है पूछे गए हैं आपसे एग्जाम में। अब सोच लीजिए कि 2020 में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं तो क्वेश्चन इतना जल्दी उसका स्वरूप जो है आपका 2021 में नहीं बदल जाएगा, कम से कम एक या दो साल क्वेश्चन का स्वरूप वैसा रहता है। और 2020 में क्वेश्चन पूछे गए तो इसका मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंक आपके बदल जाएंगे, उसमें पूछने का संदर्भ आपका बदल जाएगा, लेकिन फॉर्मेट आपका वैसा ही आपको मिलेगा जैसा कि मैं अभी आपको करा रहा हूं। तो इसके लिए आप निश्चिंत हो जाइए कि ऐसा ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। उसमें डेटा, आ, मतलब बदल जाएंगे, डेटा जो ऐसे सेम टू सेम दिया गया वो डेटा नहीं होगा, लेकिन डेटा बदल जाएगा, लेकिन जो फॉर्मेट है सॉल्व कराने का जो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ उसी तरीके से सभी डीआई को आपको सॉल्व करना होगा। तो आशा करता हूँ कि ये आपका जो भी कंफ्यूजन होगा वो क्लियर हो गया होगा कि इतना इजी क्वेश्चन क्यों पूछा जा रहा है। इसके साथ ही साथ इसका मूल कारण ये भी है आपका कि एग्जाम आपका ऑनलाइन हो रहा है तो आपसे बहुत बड़ा भर भर के डेटा जो है नहीं दिया जाएगा, डेटा चार्ट आपको नहीं दिया जाएगा, क्योंकि उसमें समय भी तो ज़्यादा लगेगा। और एग्जामिनर जो पेपर बनाते हैं वो ये भी देखते हैं कि पेपर को इतने समय में सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। ऐसा पेपर नहीं बना देना जिसको 10 घंटे में सॉल्व करें, तो उस तरीके से एक विवाद भी खड़ा हो जाएगा, क्योंकि एग्जामिनर पूरी तरीके से पेपर, अ, इस प्रकार से बनाता है कि मतलब कोई एवरेज स्टूडेंट के हिसाब से जैसे भी सोच लीजिए, अ, कि ये पेपर वो सॉल्व कर सके या इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन वो अटेम्प्ट कर सके। अब बशर्ते आपने पढ़ा नहीं उस चीज़ के बारे में, उसका आपको नॉलेज नहीं है तो अलग की बात है, लेकिन वो इस तरीके से सोचता है कि इस चीज़ का अगर विद्यार्थी को नॉलेज तो इतने समय में क्वेश्चन को बना लेगा। तो आशा करता हूँ कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, इसीलिए ये जो, अ, लास्ट ईयर में आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं डीआई के, वही मैं करा रहा हूँ, क्योंकि इससे बेस्ट डीआई की प्रैक्टिस कोई हो ही नहीं सकती है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के फॉर्मेट पे ही क्वेश्चन पेपर बनाए जाते हैं। कोई भी एग्जामिनर पेपर बनाने से पहले एक बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखता है, उसके स्वरूप को, और उसी के आधार पे क्वेश्चन को जो है आगे पुटअप करता है आपके एग्जाम में। तो आशा करता हूँ यहाँ तक आपको क्लियर होगा। थोड़ा समय मैंने ज़्यादा लिया, लेकिन ये डाउट क्लियर करना जरूरी है क्योंकि ये क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं।
और डीआई के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको करना क्या होता है कि जो निर्देश दिए जाते हैं क्वेश्चन से संबंध में कि डेटा आखिर है किसके संदर्भ में, डेटा जो दिया गया वो कैसा डेटा है, तो उसे समझने के लिए पहले आपको जो निर्देश दिया जाता है उसे आपको अच्छे से समझना होता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि निर्देश आपको दिया गया है कि वर्ष 2009 और 19 में विभिन्न शहरों में अवस्थित आईटी कंपनियों में रोजगार रिक्ति के वितरण प्रतिशत आंकड़े नीचे सारणी में प्रदत्त किए गए हैं। अब देखिए यहाँ पर एक शहर, यहाँ पर कॉलम बना है शहर का, जिसमें डिफरेंट टाइप के शहर यहाँ पर दिए हैं, बेंगलोर है, हैदराबाद है, पुणे है, और दूसरे कॉलम में 2009 और 2019 दिया गया है। और इसे आपको क्लियरली पढ़ लेना, रोजगार की रिक्त, रिक्तता का प्रतिशत है यहाँ पर। तो ये सारा जो कॉलम में दिया गया परसेंटेज में, परसेंटेज का साइन यहाँ पर नहीं बना है लेकिन ये परसेंटेज में है, ये आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ पर निर्देश में बताया गया है। देखिए आगे ये बताया गया है इसमें कि वर्ष 2009 में रिक्ति की कुल संख्या 5.4 लाख थी और वर्ष 2019 में यह 8.6 लाख थी। इसके साथ ही साथ सारणी में दिए गए आंकड़ों के आधार पर प्रश्न 1 से 5 के उत्तर देना है और शहरवार जो है रोजगार रिक्त इसमें दिया गया है। ठीक है, तो ये सारा परसेंटेज में बेसिकली आपसे परसेंटेज में दिया है तो इनका टोटल आंकड़ा ही पूछा जाएगा, क्योंकि इसी अगर पूरा डेटा दिया जाता है इसमें, जैसे 15 लाख दे दिया गया, 20 लाख, तो आपसे परसेंटेज में पूछ लेगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है घुमा फिरा के। तो इसे आपको क्लियरली ये जो निर्देश दिया जाता है उसे अच्छे से पढ़ लेना है, आधा काम आपका यहीं पर हो जाएगा जब आप इसे अच्छे से समझ लेंगे। उसके बाद से सभी क्वेश्चन का आप आंसर बहुत ही आसानी के साथ देते हुए चले जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में पूछा जा रहा है कि बेंगलोर शहर में वर्ष 2019 और 2009 में उपलब्ध रिक्तियों की संख्या के मध्य अंतर कितना है। अब अंतर देखिए यहाँ पर अंकों में आपसे पूछा गया और डेटा यहाँ पर सब परसेंटेज में दिया गया है, तो हमें सबका यहाँ पर जो परसेंटेज है उसको अंक में उसको कन्वर्ट करके उसको निकालना होगा। तो सबसे पहले 2019 में आप देखिए यहाँ पर बेंगलोर शहर की बात हो रही है, तो बेंगलोर शहर यहाँ पर है, आप देख लीजिए इसे। उसके बाद 2019 में आपका यहाँ पर 22% है और उसके बाद से 2009 में ये 15% है। तो अब ये परसेंटेज में है, लेकिन इसका डेटा हम कैसे निकालेंगे, तो अभी ऊपर निर्देश में आपको दिया गया था कि नहीं कि 2009 में जो है कुल संख्या कितनी थी, रोजगार रिक्त रिक्त पदों की कितनी संख्या थी, तो पाँच दशमलव जो है आपका चार लाख था। ये आपको याद रखना है, यही आपका काम करेगा आपके क्वेश्चन को सॉल्व करने में। और 2019 में कितना बताया गया था, तो 2019 में आपका था 8.6 लाख। ये 2009 का है आपका और ये 2019 का है, ये आपको याद रखना है। अब देखिए कैसे इसे सॉल्व करना है, तो सिंपल सा आपको करना क्या है, यहाँ पर 2009 में कितने रिक्त पद हैं उसे पहले हमें निकाल लेना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले आपको ये जो डेटा दिया गया है आपको 5 दशमलव में आप इसे नहीं लिखेंगे, सीधे ये 5 लाख दिया गया है तो 5 लाख आपका यहाँ पर चालीस हज़ार ये हो जाएगा।
हो गया आपका। फिर उसके बाद से आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे, चूँकि यहाँ पर 15% का पूछा जा रहा है तो 15% आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। साइन बनाना है तो बना सकते हैं, नहीं भी बनाएं कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर साइन ना बनाइएगा। इसके बाद से आप इसको बटे में करिए और नीचे 100 आप मेंशन कर दीजिए। उसके बाद इसे सॉल्व कर दीजिए, आपका सारा आंसर निकल के आया। देखिए जीरो से ये जीरो आपका कट जाएगा, एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो ये कट जाएगा, बच गया आपका 5400। उसमें आपको करना क्या है, यहाँ पर 5400 जो है आपका दिया गया गुणते 15, इसमें आपको गुणा कर देना है। जब आप गुणा करोगे इसको तो इसके बाद से जो आपका यहाँ पर निकल कर आएगा डेटा वो आ जाएगा इक्यासी हज़ार। कितना आ जाएगा, इक्यासी हज़ार। ये तो आपका 2009 में निकल के आ गया। अंतर पूछा जा रहा है तो अब 2019 का हम निकालेंगे और उसके बाद से घटाएंगे तभी हमारा अंतर निकल कर आएगा। तो सेम प्रोसेस जैसे मैंने अभी आपका 2009 में जो रिक्त पद थे उसके लिए किया, उसी प्रकार से आपको 2019 में जो रिक्त पद है उसके लिए करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दिया गया है टोटल डेटा कितना था इसमें 8,60,000, तो 8,60,000 सीधे यहाँ पर आपको लिख लेना है, पुटअप कर लेना है। फिर उसके बाद से मल्टीप्लाई आपका यहाँ पर 22% का पूछा जा रहा है तो 22% आपको यहाँ पर लिख लेना है। फिर 100 आपको सेम उसी तरीके करना है, जीरो से जीरो काट देना है यहाँ पर ताकि संख्या छोटी हो जाए, ताकि गुणा करने में हमें आसानी हो। फिर आपका बच जाएगा 8000 यहाँ पर 600 गुणते आपका हो जाएगा 22, और जब आप इसे गुणा कर देंगे तो आपका जो निकल कर यहाँ पर डेटा आएगा वो आएगा अट्ठारह हज़ार, सॉरी, एक लाख नवासी हज़ार दो सौ आपका होगा, ठीक है, एक लाख नवासी हज़ार आपका यहाँ पर 200 हो जाएगा। ये आपका निकल कर आ गया 2019 में जो है रिक्त पदों की संख्या बेंगलुरु शहर में। अब अंतर पूछा जा रहा है तो सिंपली आपको करना क्या है यहाँ पर कि पहले आपको यहाँ पर लिख लेना है 2019 में जो रिक्त पद है एक लाख, यहाँ सॉरी एक लाख नवासी हज़ार जो है आपका 200 हो जाएगा, माइनस आपका यहाँ पर इक्यासी हज़ार हो जाएगा। उसके बाद से इसे आप घटा देंगे तो आपका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। तो जब इसे हम घटाते हैं तो एक लाख, एक लाख आपका आठ हजार दो सौ जो है आपका आंसर यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ऊपर साफ साफ आपको दिखाई देगा एक लाख आठ हजार दो सौ, ये आपका अंतर हो जाएगा 2009 से 2019 के बीच में रिक्त पदों का जो अंतर यहाँ पर पूछा गया है। तो आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। थोड़ा मैं समय ज़्यादा ले रहा हूँ लेकिन आपको अच्छे से क्लियर करने का भी प्रयास कर रहा हूँ। इसके बाद भी अगर कोई डाउट रहता है आपको तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 2। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2009 और 19 में हैदराबाद शहर में उपलब्ध रिक्तियों की औसत कितनी है। तो औसत निकालने का फार्मूला आपको पता है, लेकिन यहाँ पर इस डेटा में कैसे औसत निकालना है ये भी आपको पता होना चाहिए। जैसे जैसे क्वेश्चन में पूछ रहा है वैसे वैसे आपको डेटा को एनालिसिस करना है, देखते जाना है। वर्ष 2009 में हम यहाँ पर वर्ष 2009 में और 19 में यहाँ उन्नीस है आपका, ये भी देख लीजिए। और हैदराबाद शहर में पूछा जाए तो हैदराबाद को आपको देखना है, यहाँ पर दस परसेंट है आपका दो हज़ार नौ में और यहाँ पर क्या है आपका 2019 में आठ परसेंट है। अब इसका औसत पूछा जा रहा है तो परसेंटेज का औसत यहाँ पर निकालना होता तो आप सीधे निकाल सकते थे, टोटल संख्याओं का योग और जितनी संख्या उससे डिवाइड कर देंगे तो वो आपका निकल जाएगा। लेकिन चूंकि यहाँ पर आपका जो डेटा होगा एक्चुअल उसका औसत यहाँ पर पूछा जा रहा है तो सबसे पहले तो आपको वो डाटा ही निकालना पड़ेगा। तो सेम वही प्रोसेस जैसे कि हमने ऊपर किया था उसी तरीके से आपको क्या करना है, इसका निकालना है। तो देखिए यहाँ पर 2009 में 10 परसेंट का पूछा जा रहा है तो पाँच लाख आपका चालीस हज़ार है। जो रिक्तियाँ दी गई हैं लाख में आपको निर्देश जब मैंने आपको ऊपर बताया था तो आपको सीधे उसी को यहाँ पर पुटअप करना है क्योंकि हमको 10 परसेंट उसका निकालना है। हो गया आपका यहाँ पर। और फिर आपको करना क्या है, मल्टीप्लाई टेन हो जाएगा ये आपका, फिर बटे में आपका क्या होगा, हंड्रेड हो जाएगा। फिर आपको सिंपली से करना क्या है, जीरो से जीरो आपको काट देना है, एक जीरो से एक जीरो, संख्या छोटी हो जाएगी तो गुणा करने में आसानी होगी। फिर आपका बच गया पाँच हज़ार चार सौ, तो पाँच हज़ार चार सौ इसको यहाँ पर लिख लेना है, फिर गुणते आपका दस यहाँ पर हो गया। अब जब इसे गुणा कर देंगे आप तो आपका जो निकल कर आएगा आंसर वो हो जाएगा चौवन हज़ार यहाँ पर निकल कर आ जाएगा आपका चौवन हज़ार। तो ये आपका आ गया 2009 में। अब उसी प्रकार से औसत पूछा गया तो 2019 में जो हैदराबाद में रिक्त पदों की संख्या कितनी है तो उसका भी निकालना पड़ेगा। फिर टोटल करने के बाद उसको डिवाइड कर देना है दो से, तब आपका औसत निकल जाएगा। तो सेम उसी प्रकार से 2019 में टोटल रिक्त पद के बारे में निर्देश में कितना बताया गया था तो वो आपका बताया था आठ लाख साठ हज़ार। तो उसी प्रकार से यहाँ पर ये पहले नंबर पर लिख देता हूँ और दूसरे नंबर, तो उसको लिख लेना आपको आठ लाख यहाँ पे साठ हज़ार, ठीक है। फिर उसके बाद से मल्टीप्लाई यहाँ पर आठ परसेंट निकालना है तो आठ परसेंट मेंशन कर दीजिए। फिर आप हंड्रेड यहाँ पर रख दीजिए, फिर कटा दीजिए जीरो से जीरो और जीरो से जीरो, ये कट गया, आपका बच गया यहाँ पर आठ हज़ार छः सौ यहाँ पर बच गया, गुणते आठ बच गया। और जब इसे आप सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा कितना, अड़सठ हज़ार आठ सौ, अड़सठ हज़ार आठ सौ ये आपका आ जाएगा यहाँ पर, ये आपको याद रखना है। अब तो ये दोनों संख्याएं आपकी निकल गई यहाँ पर। अब यहाँ पर औसत पूछा जा रहा है, मेन सवाल में यही है, तो आपको यहाँ पर प्लस साइन लगा के ये दोनों आपको जोड़ देना है। जो मैंने अभी ऊपर 2009 में जो रिक्त पद है उसको निकाला, उसके बाद 2019 में जो रिक्त पद है उसे दोनों को आपको जोड़ देना है। तो जब आप इसे जोड़ लेंगे तो आपका यहाँ पर जो निकल कर आएगा डेटा वो कितना आ जाएगा, वो आएगा आपका एक लाख जो है अब बाईस हज़ार आठ सौ यहाँ पर ये निकल कर आ जाएगा जब आप इसे जोड़ लेंगे। फिर बटे में आप क्या करेंगे, औसत निकालने के लिए जो टोटल संख्या है दो है तो दो से आप इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, भाग देंगे, तो जो आपका आंसर यहाँ पर निकल कर आ जाएगा वो है इकसठ हज़ार चार सौ। कितना है, इकसठ हज़ार चार सौ। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। कुछ नहीं करना था, बहुत ही इजी था, बस आपको समझना था और समझ भी आपने लिया होगा बहुत अच्छे तरीके से और सॉल्व भी कर लिया होगा। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में जवाब देते हैं और आप भी दीजिए, प्रैक्टिस की तरह इसे अटेम्प्ट करिए, वीडियो को पॉज करिए, समय भी मिलेगा। और यहाँ पर मैं सॉल्व भी करा रहा हूँ ताकि आपसे कोई गलती भी हो तो आप यहाँ पर देख के उसको करेक्ट कर लें उस प्रोसेस को, ताकि एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाए उनको आप आसानी के साथ बना लें। कुछ नहीं करना था, 2009-19 में हैदराबाद शहर में उपलब्ध रिक्तियों की औसत हमें बताना था, तो यहाँ परसेंटेज में वो दिया गया है तो उसे हमने कन्वर्ट करके टोटल उसका एक्चुअल जो है डेटा निकाल लिया, दोनों का 2009 और 19 का दोनों को जोड़ दिया, दो संख्याएं हैं, दो से भाग दे दिया, आपका औसत निकल कर आ गया। यही फॉर्मूला है आपका। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 3। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2009 में चेन्नई शहर में और मुंबई में वर्ष 2019 में उपलब्ध रिक्तियों की कुल संख्या कितनी है। ये भी बहुत सिंपल सा सवाल है, आप इसे लगाने को जरूर ट्राई करिए, वीडियो को पॉज करिए, इसे सॉल्व करिए। देखिए करना क्या बेसिकली इसमें कि वर्ष 2009 में चेन्नई, तो 2009 आपका ये है और चेन्नई शहर आपका कहाँ गया ये देख लेना है। चेन्नई में 8% यहाँ पर दिया गया है। फिर क्या बोला जा रहा है, और मुंबई में वर्ष 2019 में उपलब्ध, 2019 आपका यहाँ पर है, मुंबई आप देख लीजिए यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर 2019 में 18% है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उपलब्ध रिक्तियों की कुल संख्या कितनी है, तो बेसिकली यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, दोनों का डेटा आपको निकाल लेना है। 2009 में चेन्नई में रिक्त पद कितने उपलब्ध हैं, मुंबई में 2019 में कितने रिक्त पद उपलब्ध हैं, 18% है, तो इसको सीधे इसका डेटा निकाल के जोड़ देना है, आपका आंसर तुरंत निकल कर आ जाएगा। देखिए करना क्या है आपको, सीधे आपको पता है कि 2009 में यहाँ पर टोटल रिक्त पद कितने दिए गए हैं लाख में, ऊपर निर्देश में आपने देखा था 5,40,000। इसीलिए मैं कह रहा था कि निर्देश में जो डेटा दिया गया, जो इंस्ट्रक्शन दिया गया, उसको आप फॉलो करिए, उसको समझ लीजिए, आपके आधा क्वेश्चन ऐसे ही बन जाएंगे। तो 5,40,000 आप यहाँ पर लिख लेंगे, आपका ये हो गया। फिर मल्टीप्लाई आप 8% कर देंगे, फिर उसके बाद बटे में आपका 100 यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि 8% का यहाँ पर पूछा जा रहा है। सेम प्रोसेस वैसे ही करना जैसे हमने, और आग, अगर आपने पहले ही से निकाला है तो वो तो और आपको काम कर जाएगा सभी का डेटा। तो यहाँ पर आप 0 से 0 काट दीजिए, दो जीरो आपके कट जाएंगे ऐसे, और बच जाएगा आपका 5400 यहाँ पर, फिर गुणते आपका 8 हो जाएगा। और जब इसे मल्टीप्लाई आप करेंगे 5400 में जो है 8 का, तो आपका जो आंसर यहाँ पर निकल कर आएगा वो आ जाएगा 43,200। कितना आएगा? 43,200, ये आपका निकल कर आ गया। अब ये तो आपका 2009 में निकल के आया चेन्नई में जो 8% है रिक्त पदों का। अब आपको 2019 में निकालना है मुंबई शहर में। तो देखिए सेम प्रोसेस 2019 में जो डेटा आपको दिया गया था 8,60,000, तो उसको पहले लिख लेना है यहाँ पर आठ लाख आपका साठ हज़ार, ये हो गया। फिर उसके बाद से 18% का पूछा जा रहा है तो 18 यहाँ पर मेंशन करेंगे, फिर 100 आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए, 0 से 0 काट दीजिए, 0 0 से कट गया, आपका बच गया 8600, यहाँ पर 8600 हो गया। और फिर उसके बाद से गुणते आपका 18 हो गया, और इसे जब आप सॉल्व कर देंगे तो आपका यहाँ पर 1,54,800 निकल कर आ जाएगा। कितना? 1,54,800 यहाँ पर हो जाएगा आपका। अब देखिए ये दोनों संख्याओं को आपको जोड़ देना है, बस आपका आंसर आ जाएगा, कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही निकालना था और फिर उसे जोड़ देना था। तो इसे हम जोड़ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं 43,200 फिर प्लस आपका हो गया यहाँ पर एक लाख चौवन हज़ार आठ सौ, एक लाख चौवन हज़ार आपका आठ सौ ये हो गया। और जब इसे आप जोड़ते हैं तो टोटल आपका जो आंसर यहाँ पर निकल कर आएगा वो एक लाख अंठानवे हज़ार आएगा। कितना आएगा? एक लाख अंठानवे हज़ार यहाँ पर आपका निकल कर आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। और आप देखेंगे यहाँ पर आपका दिया भी गया है कितना, ऑप्शन नंबर सी जो कि नीचे टाइप हो गया एक लाख अंठानवे हज़ार, ये आपका राइट आंसर है। क-, कई सारे क्वेश्चन में मैंने आपको ऑप्शन में ट्रिक लगा के नहीं दिखाया, लेकिन राइट आंसर आपका वही था, उसको आप मैच कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर। ऐसे ही लगाना है, कुछ नहीं करना है, दोनों का डेटा आपको निकालना है, चेन्नई में 2009 में, मुंबई में 2018 में, और दोनों को आपको क्या करना है, जोड़ देना है, आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि यदि वर्ष 2019 में पुणे में रिक्तियों की संख्या अड़तालीस हज़ार है और प्रतिशत वितरण जैसा सारणी में दिया गया है के अनुसार है, तो वर्ष 2019 में एनसीआर में उपलब्ध रिक्तियों की संख्या कितनी है। अब देखिए 2019 में यहाँ पर आपका क्या पूछा जा रहा है कि पुणे में रिक्तियों की संख्या यहाँ पर आपका 6% दिया गया है। अगर आप एक्चुअल में 6% जब निकालेंगे आप कितना आठ लाख साठ हज़ार में से, तो आपका कितना आएगा, इक्यावन हज़ार छः सौ आएगा, इक्यावन हज़ार छः सौ आएगा। अब आप बोलोगे कि यहाँ पर अड़तालीस हज़ार दिया गया है, तो यदि मान लिया गया है, ठीक है, यदि जो है 2019 में पुणे में रिक्तियों की संख्या कितना है अड़तालीस हज़ार, और इसी डेटा के अनुसार ही आपको आंसर देना है। यहाँ पर जो आपको अड़तालीस हज़ार दिया गया है, आप एक्चुअल में निकालेंगे तो आपका इतना आएगा इक्यावन हज़ार छः सौ, छः परसेंट आप निकाल के देख लीजिए। आठ लाख टोटल कितना रिक्त पद है, आठ लाख जो है आपका साठ हज़ार है, उसमें से आप छः परसेंट निकाल कर देखिए आपका आएगा कितना आएगा, इक्यावन हज़ार छः सौ आएगा। लेकिन यहाँ पर जो डेटा दिया गया है उसके अनुसार ही आपको आंसर देना है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो आपका सवाल गलत हो जाएगा। अब देखिए कैसे ये सॉल्व होगा, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, छः परसेंट बराबर यहाँ मान लेना है, छः परसेंट बराबर आपका कितना हो गया, ये आपका हो गया अड़तालीस हज़ार, अड़तालीस हज़ार ये हो गया। उसके बाद से जो सेकंड स्टेप आपका होगा यहाँ पर कि आपको इसका एक परसेंट निकाल लेना है। तो एक परसेंट निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको लिखना होगा यहाँ पर अड़तालीस हज़ार बटे में आप छः से डिवाइड कर देंगे तो ये आपका एक परसेंट निकल कर आ जाएगा। तो जब छः से आप डिवाइड करते हैं तो छः आठ कितना होगा, अड़तालीस हो जाएगा। तो आठ हज़ार जो है आपका कितना हो जाएगा, एक परसेंट, यानी कि यहाँ पर एक परसेंट का वैल्यू आपने निकाल लिया आठ हज़ार। अब आपको करना क्या है यहाँ पर, सेकंड स्टेप आपका है, इसी तरह से 2019 में एनसीआर का यहाँ पर पूछा गया इसी डेटा के अनुसार, तो इसी डेटा के अनुसार ही आपको निकालने का प्रयास करना है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया एनसीआर में कितना है, 20% है। तो सिंपली आपको करना क्या है कि 20 गुणते आपको आठ हज़ार यहाँ पर कर देना है और इसको मल्टीप्लाई कर देना है और जो आंसर आपका निकल कर आ जाएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पर एक जीरो आप बढ़ा लीजिए, आठ हज़ार है, ठीक है, एक लाख साठ हज़ार यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। कितना? एक लाख साठ हज़ार यहाँ पर आपका हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पर ऑप्शन डी में राइट आंसर दिया गया है एक दशमलव छः लाख का मतलब एक लाख साठ हज़ार। तो बहुत ही ईजी था, कुछ नहीं करना था, जो डेटा यहाँ पर दिया गया इसी को मानकर जो है आपको सॉल्व करना था। और एक्चुअल में मैंने आपको बताया कि छः परसेंट का आप निकालोगे तो आपका कितना हो गया था वहाँ पर, इक्यावन हज़ार छः सौ आपका यहाँ पर आया था। तो यहाँ पर जो डेटा एक्चुअल में दिया गया था उसके अनुसार सॉल्व करना था, न कि यहाँ पर आप निकालोगे। ऐसे निकालोगे तो आपका गलत हो जाएगा, लेकिन जो डेटा दिया गया उसी के अनुसार ही आपको पूरा सवाल सॉल्व करना है, राइट आंसर आपका आ जाएगा। आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा और डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वर्ष 2009 से 2019 में हैदराबाद शहर में उपलब्ध रिक्तियों में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि दिखाई देती है, आपको इन चारों विकल्पों में से बताना है। अब देखिए 2009 यहाँ पर दिया गया है, हैदराबाद शहर आपका यहाँ पर है और 10 परसेंट यहाँ पर 2000 आपका 9 में है और 8 परसेंट यहाँ पर 2019 में यहाँ पर दिया गया है। तो सेम आपको करना क्या है, जैसा कि हमने ऊपर एक क्वेश्चन में सॉल्व किया था, तो सबसे पहले 10 परसेंट आपको निकाल लेना है। कैसे निकालना है, मैं एक तीन चार जो भी आपको अभी यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करा उसी तरीके से आपको निकालना है। तो 2009 में जो रिक्त पदों की संख्या कितनी दी गई है, तो वो है आपका पाँच लाख चालीस हज़ार। तो उसको पहले आपको लिख लेना है यहाँ पर पाँच लाख चालीस हज़ार। फिर गुणते आपका यहाँ पर दस परसेंट दिया गया तो दस लिख लीजिए यहाँ पर। फिर उसके बाद से आपको कुछ नहीं करना है, हंड्रेड लिखना है। हंड्रेड दिया गया है, जीरो से जीरो काट दीजिए ऐसे। फिर आपका आ जाएगा पाँच हज़ार चार सौ यहाँ पर, गुणते आपका टेन परसेंट यहाँ पर है। जब इसे आप सॉल्व कर दोगे तो आपका जो यहाँ पर डेटा निकल कर आएगा वो हो जाएगा चौवन हज़ार। कितना हो जाएगा? चौवन हज़ार। अब उसी प्रकार से आपको 2019 में जो है आठ परसेंट उसका निकाल लेना है। तो यहाँ पर आपको वही करना है। 2019 में जो कुल रिक्त पदों की संख्या कितनी दी गई थी, आठ लाख साठ हज़ार, तो आपको यहाँ पर लिख लेना है आठ लाख साठ हज़ार यहाँ पर लिख लेना है। फिर गुणते आपको यहाँ पर आठ परसेंट कर देना है, बटे में यहाँ पर हंड्रेड आपका हो जाएगा, जीरो से जीरो आप काट देंगे, जीरो से जीरो इसको काट देंगे, बच गया यहाँ पर आठ हज़ार छः सौ गुणते आपका आठ परसेंट। फिर आप इसे जब गुणा कर देंगे तो आपका जो डेटा एक्चुअल निकल कर आ जाएगा वो आएगा अड़सठ हज़ार आठ सौ। कितना आएगा? अड़सठ हज़ार आठ सौ यहाँ पर आ जाएगा। अब सेकंड स्टेप आपको करना क्या है, यहाँ पर वृद्धि पूछी जा रही है, तो सबसे पहले तो आपको घटाएंगे और जो इसमें एक्स्ट्रा होगा वही आपकी वृद्धि है और उसके बाद से उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो आइए इसको पहले घटा लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको लिख लेना है अड़सठ हज़ार आठ सौ, ये आपका हो गया, माइनस आपका हो जाएगा चौवन हज़ार।
चौवन हज़ार हो गया। और जब आप इसे घटाते हैं तो उसके बाद जो आपका पूरा डेटा एक्चुअल निकल कर आ जाएगा वो आएगा आपका चौदह हज़ार आठ सौ। कितना आएगा? चौदह हज़ार आठ सौ यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। अब ये इतनी वृद्धि है, लेकिन अभी नहीं ये सॉल्व हुआ। अभी इसको परसेंटेज में हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है। अब चौवन हज़ार आप देखिए यहाँ पर आपका पूछा क्या गया था कि 2009 से 2019 में हैदराबाद शहर में उपलब्ध रिक्तियों में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि दिखाई देती है, तो चौवन हज़ार में वृद्धि हुई है। तो सबसे पहले आपको चौवन हज़ार के क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर नीचे लिखना पड़ेगा, क्योंकि वृद्धि तो इसी में हुई है ना। तो चौवन हज़ार आपका यहाँ पर नीचे हो जाएगा। फिर बटे में आ, उसके ऊपर आपको क्या लिखना है, उसके ऊपर आपको लिखना है यहाँ पर चौदह हज़ार आठ सौ। कितना लिखना है, चौदह हज़ार आठ सौ की वृद्धि हुई है। चौदह हज़ार आठ सौ गुणते आपको क्या कर देना है, हंड्रेड यहाँ पर परसेंटेज निकालने के लिए। तो आपको इसे क्या करना है, इस क्वेश्चन को पूरी तरीके से पहले सॉल्व कर लेना है। तो देखिए पहले इसको काट पीट के एकदम छोटा कर लीजिए। देखिए एक जीरो से यहाँ पर एक जीरो कट गया, ऊपर वाली संख्या ये इससे नहीं कटेगी, ठीक है। तो एक जीरो से यहाँ पर ये कट गया और एक जीरो यहाँ पर बचा है तो एक जीरो यहाँ पर ये कट गया। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, तो ये आपका जो बच गया चौदह सौ अस्सी बटे में आपका यहाँ पर बच गया चौवन। अब ये छोटा हो गया तो आपको सॉल्व करने में आसानी होगी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर सौ में जो जीरो एक दिया गया उसको नीचे वाले जीरो से काट दिया, फिर एक जीरो इसको काट दिया, फिर ऊपर वाले एक जीरो को इससे काट दिया, आपका बच गया चौदह सौ अस्सी बटे में चौवन। अब इसे भाग दे दीजिए, आपका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। तो जब हम भाग इसे देते हैं तो आपका आ जाएगा कितना, सत्ताईस दशमलव चार जीरो सात जो है यहाँ पर परसेंट आपका निकल कर आ जाएगा। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पर दिया गया इसके करीब में सबसे राइट आंसर कौन सा दिख रहा है आपको, तो ऑप्शन नंबर डी आपको दिख रहा है। कितना दिख रहा है, सत्ताईस दशमलव चार एक। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं थी, बहुत ईजी था। दो चार बार आप प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन सारे बना लोगे। डीआई का क्वेश्चन होता ही ऐसा है कि आप कम से कम दो चार बार प्रैक्टिस अच्छे से कर लेंगे, वो क्वेश्चन आपका आसानी के साथ बन जाएगा। और ये पाँच जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ही ईजी, और ईजी क्या कह लीजिए कि प्रैक्टिस आप करेंगे तो आपके लिए ईजी होगा और वो क्वेश्चन कहीं गए नहीं है और उतने ही नंबर से हो सकता है आपका कि नेट रुक रहा हो, जेआरएफ रुक रहा हो, तो आपका वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके साथ ही साथ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपका होता है, उसमें भी आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतने ही अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। अचानक से आपके सामने क्वेश्चन आएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगी और सॉल्व आप नहीं कर पाएंगे। तो प्रैक्टिस जरूर करिए, प्रैक्टिस से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा और कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। और मैंने अपने तरफ से प्रयास किया कि बहुत ही ईजी वे में बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूँ। इसके बाद भी अगर आपके डाउट रह जाते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा और कोई सोल्यूशन आपको नहीं समझ में आ रहा तो अगले वीडियो में मैंने उसे शामिल कर लूँगा और आपको क्लियर करने का प्रयास करूंगा। और वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन और अप्रिसिएशन मिलता है। हमें लगता है कि जो ये मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ये आपके लिए हेल्पफुल है और इससे मुझे पता चल जाता है आप लाइक करते हैं। और शेयर इसलिए कर दीजिएगा कि दूसरे दोस्तों को इससे हेल्प मिल जाए, क्योंकि जो कुछ भी हम कंटेंट आपको प्रोवाइड करते हैं सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है।
अगर आपकी हेल्प हो रही है तो आपका दायित्व तो बनता है कि दूसरों को शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प यहाँ पर बन जाए। इसके साथ ही साथ चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके बगल में जो ये बेल आइकन का बटन होता है, घंटी का बटन होता है, उसको दबा लीजिए, तभी आपको इस चैनल पे जो अपलोड वीडियो होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगी। वैसे भी एजुकेशनल चैनल की ग्रोथ बहुत धीरे-धीरे होती है, लेकिन यहाँ पर सबसे मेन उद्देश्य एजुकेटर या टीचर्स का यही होता है कि विद्यार्थी या स्टूडेंट जो है अपने लक्ष्य या अपने गोल को हासिल कर ले। ये मैं बार-बार आपसे बोलता हूँ। तो आशा करता हूँ पूरा सेशन आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।